हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel PhaRma kI duniYa में। आज हम Diploma 1st year के Social Pharmacy subject में थर्ड यूनिट को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने इस यूनिट में basic of nutrition, macronutrients and micronutrients को डिस्कस कर लिया है। इसके लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे with hand written PDF notes के साथ। ठीक है गाइस, तो आप लोग सबसे पहले आप वहां से जाके उसको देख सकते हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है आज का importance of water and fibre in diet. ठीक है, आज का हमारा जो टॉपिक है क्या इम्पोर्टेंस है हमारी जो डाइट है, ठीक है, हमारी जो डाइट है जो हम खाते हैं उसमें वाटर और Fiber की क्या इम्पोर्टेंस है उसको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए गाइस अपनी वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को subscribe करें और लाइक करें और अपने दोस्तों में share करें। Thank you guys, आपकी छोटी सी मेहनत हमें नए वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करती है। तो आप लोग चैनल को subscribe पहले कर दीजिए, फिर आगे की वीडियो देखिए। तो चलिए गाइस समझते हैं कि क्या इम्पोर्टेंस है वाटर का हमारी डाइट में। आप सबको पता है वाटर जो है वो होता है इसेंशियल होता है लाइफ के लिए। ठीक है, इसेंशियल फॉर लाइफ। आपने बहुत ही कॉमन फ्रेज सुना होगा, जल ही जीवन है, जल के बिना जीवन जो है असंभव है। ठीक है, तो जो जल है वो हमारे जीवन के लिए बहुत ही Important है। और कहा जाता है कि सुबह आप सो के जब उठते हैं तो गर्म पानी या बॉइल्ड वाटर को पीने से आप बहुत सारे डिजीज से बच सकते हैं। तो आप सुबह उठने के बाद बॉइल्ड वाटर या गर्म पानी को आप पीने का आदत डालें, जो कि हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। उसके बाद आप कॉमन सी चीज़ें कुछ हैं जो आपके साथ हम डिस्कस कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम अपने टॉपिक पे आते हैं। Water, वाटर को क्या करते हैं, पीने का तरीका कुछ होता है। आप कभी भी पानी को खड़े होके ना पिए। अगर आप पानी को खड़े होके पी रहे हैं तो आपके फूड डाइजेशन और आपके जॉइंट्स से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, आपके जॉइंट्स पेन ऐसे ऐसे रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। तो हेल्थ आपके लिए, हेल्थ के लिए बेनिफिशियल है कि आप पानी को जब भी पिए बैठ के पिए। और उसके बाद पानी को खाना खाने के टाइम ना पिए ज़्यादा। ठीक है, बहुत ज़रूरत हो तो आप एक दो घूंट पी सक-, पी सकते हैं, बट बहुत ज़्यादा आप पानी को ना पिए खाना खाने के टाइम पे। आप खाना खाने से आधे घंटे पहले और आधे घंटे तक, आधे घंटे बाद तक पानी को ना पिए। हेल्थ बेनिफिशियल है ये, ठीक है, हेल्थ के लिए अच्छा होता है।
और आप एक दिन में दो से तीन लीटर या आठ से दस ग्लास पानी जरूर पीजिए, आपके हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। ठीक है गाइस, तो ये कुछ चीजें थी, कुछ टिप्स थी जो कि आपको अपने डेली रूटीन में फॉलो करनी चाहिए कि आपको सुबह उठ के गर्म पानी पीने पीना चाहिए, ठीक है, और आपको खाना खाने से आधे घंटे पहले और आधे घंटे बाद तक पानी को नहीं पीना चाहिए। रात में सोने से जस्ट पहले पानी को नहीं पीना चाहिए, खड़े होके पानी को नहीं पीना चाहिए। तो ये कुछ पानी, और हाँ, आठ से दस गिलास या दो से तीन लीटर पानी एक दिन में पीना चाहिए। और आपके हेल्थ और हेल्थ वेट और एज में डिफ्रेंशिएट हो सकता है पानी के अमाउंट को लेके, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं अपने टॉपिक को। हमारा टॉपिक क्या है? Importance of water and fibre in diet. ठीक है, तो सबसे पहले टॉपिक पे जाने से पहले हम अपने चैनल का नाम लिखते हैं, हैशटैग PhaRma kI duniya, हैशटैग PhaRma kI duniya। चैनल को subscribe कर दे जल्दी जल्दी से। तो अब आगे डिस्कस करते हैं importance of water and fibre in diet. Diet का मतलब जो हम खाना खा रहे हैं, जो हम भोजन ले रहे हैं, उसमें Fiber और Water की इंपॉर्टेंस क्या क्या है, तो वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम Water को देखते हैं। Water क्या है? Water is the essential for a life and it is very important to get the right amount to right amount of fluid to be healthy. ठीक है, ये लाइफ के लिए इसेंशियल होता है और बहुत Important होता है कि हेल्दी पर्सन के राइट अमाउंट में इसको लेना। ठीक है, मैंने आपको बताया ये आपको स्टार्टिंग में ही। Our body is nearly two-thirds water, so drinking enough fluid to stay hydrated is very important. हमारे बॉडी में टू थर्ड पार्ट जो है Water होता है, इसलिए हमें हेल्दी रहने के लिए और हाइड्रेट रहने के लिए Water जो है इसेंशियल है। ठीक है, उसकी नीड होती है। कुछ नोट देख लेते हैं, क्या क्या नोट्स हैं। Humans can survive for a few weeks without food, ठीक है, but they can not go without fluid for more than two to three days. ठीक है, क्या लिखा है कि ह्यूमन सर्वाइव कर सकता है, ठीक है, सर्वाइव कर सकता है मतलब रह सकता है फॉर अ फ्यू वीक्स, कुछ सप्ताहों तक, विदाउट फूड, बिना खाने के, बिना खाने के जो इंसान है वो रह सकता है। बट लेकिन they can not without fluids, fluids का मतलब यहाँ पे Water से है, ठीक है, बट विदाउट फ्लूइड वो सर्वाइव नहीं कर सकता है for more than two to three days, दो से तीन दिन तक भी नहीं रह सकता है। समझ में आया? खाने के बिना तो दो से तीन सप्ताह तक रह सकता है। कुछ सप्ताह तक रह सकता है, बट बिना पानी के, बिना फ्लूइड के वो दो से तीन दिन तक भी नहीं सरवाइव कर सकता है। तो सोच लीजिए Water कितना इसेंशियल है हमारी लाइफ के लिए। नेक्स्ट क्या है, 97% of the water on the earth is salt. Salt water, however only third percent, three percent is fresh water. हमारी जो अर्थ है उस पे 100% Water में से 97% जो Water होता है वो सॉल्ट Water है। सॉल्ट Water का मतलब उसको हम पी नहीं सकते हैं। सिर्फ 3% जो Water है वो फ्रेश Water होता है जो कि ड्रिंकिंग के लिए यूज किया जा सकता है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है importance of water in the diet. अभी तक हमने Water के कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन को डिस्कस किया है। नेक्स्ट हमारा है importance of water in diet. क्या इंपॉर्टेंस है Water का हमारे डाइट में, हमारे खाने में? Water is the major component of body fluid and has many functions in the body. ठीक है, हमारी बॉडी फ्लूइड की मेन कंपोनेंट होता है Water. ठीक है, हमारे जो बॉडी में जितने भी फ्लूइड्स है उसके मेन कंपोनेंट क्या होता है? Water. मेन के साथ साथ मेजर कंपोनेंट भी है। मेजर कंपोनेंट मतलब सबसे ज्यादा अमाउंट में। एंड बहुत सारे फंक्शंस में, बॉडी के बहुत सारे फंक्शंस में हेल्प करता है। तो कुछ फंक्शंस को हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, it can as lubricant for joints and eyes. ठीक है, ये क्या प्रोवाइड करता है? लुब्रिकेंट्स। लुब्रिकेंट्स का मतलब होता है चिकनाई। ठीक है, प्रोवाइड करता है हमारे जॉइंट्स में और ठीक है और आईज में। हमारे जॉइंट्स मतलब हमारे जोड़ों में, नी के जोड़ हो गए, ठीक है, यहाँ पे हैंड्स के जोड़ हो गए, जहां जहां पे भी जोड़ है वहां के जोड़ों, जोड़ों में लुब्रिकेंट्स प्रोवाइड करता है। हमारे आईज में भी लुब्रिकेंट्स प्रोवाइड करता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, carries nutrients and oxygen to cell. Water जो है न्यूट्रिएंट्स एंड ऑक्सीजन को कैरी करता है सेल के, और सेल क्योंकि सेल को सरवाइव करने के लिए कोई भी टिश्यू है, सेल है, ऑर्गन है, उनको न्यूट्रिशन एंड ऑक्सीजन की जरूरत होती है। तो Water क्या करता है, उनको कैरी करता है सेल्स के लिए। नेक्स्ट क्या है, regulate body temperature. Water body temperature को रेगुलेट करता है, मेंटेन करके रखता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, moisten tissues such as those in the mouth, eyes and nose. जो हमारे टिश्यूज हैं like mouth, eye and nose में, वहाँ पे मॉइस्चर प्रोवाइड करता है। ठीक है, वहाँ की ऑर्गन्स को, वहाँ के टिश्यूज को मॉइस्ट कर रखता है, ठीक है। Protect body organ and tissues, हमारे जितने भी बॉडी ऑर्गन्स एंड टिश्यूज हैं, ठीक है, उनको प्रोटेक्ट करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। Helps to prevent constipation, constipation मतलब होता है कब्ज, तो कब्ज जैसे डिजीज से हमें प्रिवेंट करता है, ठीक है। Next, lessens the burden on the kidney and liver by the flushing out waste product. हमारी किडनी और लीवर जैसे हमारी बॉडी में जो वेस्ट प्रोडक्ट है, अगर उस, वो प्रॉपर अमाउंट में फ्लश नहीं होता है तो हमारी किडनी और लीवर जैसे से रिलेटेड डिजीज होने के चांसेस होते हैं। तो Water क्या करता है, किडनी और लीवर पे जो बर्डन है वेस्ट प्रोडक्ट को, उसको फ्लश आउट करता है, ठीक है, by the urine and stool, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, helps to dissolve minerals and other nutrient to make them accessible to the body. जो बॉडी में न्यूट्रिएंट्स एंड मिनरल्स एंड चीजें हैं, ठीक है, उनको डिजॉल्व करता है और, और बॉडी के लिए एक्सेसिबल प्रोवाइड करता है, मतलब बॉडी के लिए एनर्जी प्रोवाइड करने में हेल्प करता है। कोई भी मिनरल्स एंड न्यूट्रिएंट्स को एनर्जी में कन्वर्ट करने में हेल्प करता है। जैसे माउथ में जो सलाइवा भी है वो भी बहुत ज़रूरी है भोजन को डाइजेस्ट करने के लिए। वो सलाइवा भी Water की वजह से आता है, जो Water मॉइस्चर प्रोवाइड करता है माउथ में, उसकी वजह से वो सलाइवा आता है, ठीक है। तो कुछ ये बेसिक्स इम्पोर्टेंस थी Water की, अ, जो कि आप लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किया है। इसके अलावा भी बहुत सारे इम्पोर्टेंस हैं Water की, क्योंकि Water ही हमारी लाइफ है, ठीक है, जल ही जीवन है, जल के बिना जीवन ही नहीं है। तो जल आप लोग समझ सकते हैं कि हमारी लाइफ में जल की कितनी इम्पोर्टेंस है। तो सर्टेन इम्पोर्टेंस थी, आप इनको डिस्क्राइब करके भी लिख सकते हैं एज you wish. And आगे हमारी नेक्स्ट टॉपिक में चलते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Fiber, ठीक है। Fiber अभी तक हमने Water को डिस्कस कर लिया, होप आप सबको समझ में आया होगा। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं Fiber। Fiber क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है। Fiber भी एक कार्बोहाइड्रेट होता है। किससे बना होता है ये? रूट्स, जड़ों का, ट्विंग्स मतलब टहनियों का, लिप्स ऑफ ट्री, पेड़ के पत्तों का, ठीक है। पढ़ लेते हैं। Fiber is a carbohydrate, ठीक है, ये कार्बोहाइड्रेट होता है that makes, बना होता है ऑफ द रूट्स, जड़ों का, ट्विग्स, टहनियों का, एंड लीव्स ऑफ ट्री, पेड़ के पत्तों का। ठीक है, क्या होता है? We all consume fibre in some form और द अदर। ठीक है, जैसे हमारी बॉडी के लिए न्यूट्रिएंट्स जरूरी होते हैं, इसेंशियल होते हैं। न्यूट्रिएंट्स में हमने carbohydrate, protein, fat, vitamin and minerals को डिस्कस किया था। ये सब हमारे बायोलॉजिकल बायोलॉजिकल फंक्शन करने के लिए जरूरी होते हैं। वैसे ही Water एंड Fiber भी Important होते हैं। Fiber play an important role in keeping our body healthy. Fiber जो है Important रोल प्ले करता है हमारी बॉडी को हेल्दी रखने के लिए। ठीक है, टाइप्स क्या है? जो Fiber है वो जेली सबस्टेंस होता है। ठीक है, Fiber जो है वो जेली सबस्टेंस होता है जो कि हमारे डाइजेशन सिस्टम में हेल्प करता है। ठीक है, जेल लाइक सबस्टेंस होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि जेल लाइक सबस्टेंस होता है जो कि हमारे डाइजेशन में हेल्प करता है। टाइप्स क्या है? Fiber is mainly found in two form. दो फॉर्म में Fiber प्रेजेंट होता है। That is on the basis of water solubility. Water की सॉल्युबिलिटी पे डिपेंड करता है। ठीक है, fiber is divided divided into two main categories. दो मेन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। पहला है सॉल्युबल। सॉल्युबल का मतलब जो कि Water में सॉल्युबल हो। ठीक है, Water में सॉल्युबल हो। नेक्स्ट है इनसॉल्युबल, जो कि Water में सॉल्युबल नहीं हो। ठीक है, तो Water सॉल्युबिलिटी के बेस पे Fiber को टू कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। जो कि सॉल्युबल हो उसको सॉल्युबल Fiber, जो नहीं सॉल्युबल हो उसको इनसॉल्युबल Fiber. ठीक है, Fiber क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है, जेल लाइक सबस्टेंस होता है। ठीक है, जो कि डाइजेशन सिस्टम में हमारी हेल्प करता है। इसके टाइप्स को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, पहला है सॉल्युबल Fiber. सॉल्युबल Fiber क्या होता है? This type of fiber is water soluble. ठीक है, ये जो Fiber है वो Water सॉल्युबल है। It mix with water to form a gel like substance in our digestion system which aids in digestion. ठीक है, ये Water के साथ मिलके जेल लाइक सबस्टेंस बनाता है जो कि हमारे डाइजेशन में हेल्प करता है। ठीक है, डाइजेशन सिस्टम में हेल्प करता है। इट लोअर ब्लड कोलेस्ट्रॉल. ठीक है, ये हमारे ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को लो करता है, साथ ही साथ ग्लूकोज लेवल को भी लो करता है। नेक्स्ट क्या है? Soluble fiber is also helpful in weight loss. ठीक है, हमारे सॉल्युबल जो Fiber है वो वेट लॉस करने में हेल्पफुल होते हैं। कुछ मेन सोर्सेस हैं हमारे सॉल्युबल Fiber के, इसको यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। Beans, apple, oats, peas, citrus fruit, खट्टे फल, कैरेट्स, गाजर, ठीक है, ये कुछ सॉल्युबल Fiber के सोर्स हैं जिससे हमें सॉल्युबल Fiber हमारी बॉडी में जाता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं इनसॉल्युबल Fiber। इनसॉल्युबल Fiber कौन सा Fiber होता है? जो कि Water में सॉल्युबल नहीं हो, और ये स्टिकी होते हैं, स्टिक्स होते हैं तो, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में, हमारे जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वहां पे जाके चिपक जाते हैं, स्टिक हो जाते हैं, ठीक है। It is use to fill the stomach. इनका यूज क्या होता है? हमारे पेट को भरने में, that is to quench hunger, भूख मिटाने में, ठीक है, पेट भरने और भूख मिटाने में इनकी यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्या है? It increases the amount of stool in individual and promotes secretion. ये हमारे स्टूल के अमाउंट को इंक्रीज करता है और प्रमोट करता है उसको मलोत्सर्जन बाहर निकालने में, एक्सक्रीट आउट करने में। कुछ मेन सोर्सेज हैं इसके भी, उसको भी देख लेते हैं। व्हीट ब्रेन, व्हीट ब्रेन, ठीक है, गेहूं का क्या कहते हैं, चोकर, ठीक है, गेहूं का चोकर। Nuts and vegetable, some vegetable, some vegetable like cauliflower, green beans, green beans and potatoes, ठीक है। और इसकी इंपॉर्टेंस को यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं। ये शॉर्ट इंट्रोडक्शन था। इंट्रोडक्शन में हमने देखा Fiber क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि root, twigs and leaf of trees से बना होता है। ये टू टाइप्स में हमारे बॉडी के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होता है, ठीक है। ये टू टाइप्स में डिवाइड होता है on the basis of water solubility. जो Water में सॉल्युबल है वो, वो सॉल्युबल Fiber, जो नहीं सॉल्युबल है इनसॉल्युबल Fiber। सॉल्युबल Fiber हमारे डाइजेशन सिस्टम में हेल्प करता है, इनसॉल्युबल Fiber हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में स्टिक करता है, चिपकता है और हमें भूख मिटाने और पेट भरने में हेल्प करता है। कुछ इसके सोर्सेज को हमने यहाँ पे देखा। नेक्स्ट हमारा है इनकी इंपॉर्टेंस को डिस्कस करना, ठीक है। तो इनकी इंपॉर्टेंस क्या है? पहला क्या है? Fiber improves digestion. Fiber क्या करता है? डाइजेशन को इंप्रूव करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? डेवलप द बॉडी इम्यूनिटी। हमारी बॉडी की इम्यूनिटी को डेवलप करता है। इम्यूनिटी सिस्टम क्या होता है? मैंने आपको पहले ही बताया, इम्यूनिटी सिस्टम जो है उसको हम फाइटिंग सिस्टम भी बोलते हैं, जो कि हमारी बॉडी में किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, फॉरेन माइक्रो ऑर्गेनिज्म से हमें प्रोटेक्ट करता है, हमें डिजीज जो होते हैं उनसे फाइट करता है और हमारे, हमें प्रोटेक्ट करता है हमारी बॉडी को। तो हमारी जब इम्यूनिटी सिस्टम जो है वीक हो जाती है, उन्हें बहुत सारे डिजीज होने के चांसेस होते हैं। तो ये हमारे जो फाइबर्स हैं वो हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करते हैं। नेक्स्ट इसके टॉपिक को डिस्कस करते हैं, इनडाइजेशन ऑफ फूड, ठीक है। Indigestion of food that is stomach upset in the cause of many diseases, so most of the fibre is use in digesting food, ठीक है। इनडाइजेशन ऑफ फूड मतलब कि जो फूड हमारा डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, ठीक है, जो हमारा फूड डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, पच नहीं रहा है, ठीक है, वो क्या करता है, स्टोमक को अपसेट करता है, खराब करता है, बहुत सारी डिजीज को कॉज करता है। तो हमारा जो Fiber है वो हमारे डाइजेशन को ठीक करता है, फूड डाइजेस्ट करता है, जिससे हमें बहुत सारी डिजीज से फ्री करता है, नहीं होने देता है। नेक्स्ट है fiber lower blood cholesterol and glucose level. हमारा Fiber जो है ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल और ग्लूकोज लेवल को लो करता है। Fiber is also beneficial is beneficially in reducing weight, weight को रिड्यूस करता है। नेक्स्ट है इट एलिमिनेट्स कॉन्स्टिपेशन, ठीक है, कॉन्स्टिपेशन का मतलब होता है कब्ज से रिलीफ देता है, which is the cause of many diseases, ठीक है, कॉन्स्टिपेशन बहुत सारे डिजीजेस के कॉज होते हैं, ठीक है। That is fiber rich food destroy constipation, जो Fiber रिच फूड है वो कॉन्स्टिपेशन को डिस्ट्रॉय कर देता है, ठीक है, नहीं तो कॉन्स्टिपेशन रहेगा तो उससे बहुत सारे डिजीजेस कॉज होने के चांसेस हैं। नेक्स्ट है eating a fiber rich diet relieves irritable bowel syndrome IBS disorders that affect the large intestine causing abdominal pain, cramping, bloating, gas, diarrhea and constipation. हमारा जो Fiber रिच फूड है वो रिलीव करता है irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome एक स्टोमक डिजीज होता है जो कि पेन कॉज करता है, ठीक है, एक स्टोमक डिसऑर्डर होता है जो कि अफेक्ट करता है हमारे लार्ज इंटेस्टाइन को, ठीक है, लार्ज इंटेस्टाइन, ये इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर होता है जो कि लार्ज इंटेस्टाइन को अफेक्ट करता है और एब्डोमिनल पेन कॉज करता है, क्रैम्पिंग कॉज करता है, ब्लॉटिंग मरोड़ना, ठीक है, कॉज करता है, गैस कॉज करता है, डायरिया एंड कॉन्स्टिपेशन भी कॉज करता है। तो हमारा जो Fiber रिच Diet है वो इरिटेबल बाउल सिंड्रोम से रिलीफ देता है। अल्टीमेटली ये सारे जो कॉजेज हैं उनसे भी हमें रिलीफ देता है, ये हमें कॉजेज नहीं होंगे, ठीक है। तो गाइज अगर आप लोगों को समझ में आया हो तो हमारे चैनल को प्लीज subscribe कर दें और लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों में शेयर करें। और हाँ, आपको अगर इससे आगे की भी वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें, हम अब इसके आगे भी न्यू वीडियोस बनाते रहेंगे। Thank you so much guys.